जी। अस्सलाम वालेकुम, hope that all of you are doing well. आज हम डिस्कस करेंगे असाइनमेंट नंबर वन को Internship Report के रिलेटेड, जिसमें हमने अप्रूवल ऑफ Internship ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डिस्कस करना है। सबसे पहले आपको इसका थोड़ा सा सिनेरियो बता देते हैं कि आपने अपनी डिग्री की रिक्वायरमेंट में अप्रूवल ऑफ Internship ऑर्गेनाइजेशन का करने का पर्पज़ ये होता है कि आपने दो महीने किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर INTERNSHIP करनी होती है और उस INTERNSHIP के बाद आपने वहाँ से लेटर बनवाना होता है, फिर आपने रिपोर्ट राइटिंग करनी होती है, देन आपकी प्रेजेंटेशन होती है, फिर वाइवा होता है, फिर आपका ये कोर्स INTERNSHIP वाला क्लियर होता है। ठीक है। उसके बाद अब आपने अपने आप को एज ए स्टूडेंट शो करना होता है। अगर आप जॉब होल्डर हों भी तो आपने ये नहीं बताना होता कि आप जॉब होल्डर हो, ठीक है, क्योंकि INTERNSHIP करने की जो पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग आप सिर्फ स्टूडेंट होने चाहिए। अगर आप जॉब होल्डर हो तो आप PROJECT सेलेक्ट करते हो, ठीक है। तो अगर आप हो भी बाई मिस्टेक आपसे सिलेक्शन हो गई है या आपको नहीं पता था, तो अब आपने अपने आप को स्टूडेंट शो करना है, जॉब होल्डर शो नहीं करना। तो उस हवाले से जो असाइनमेंट नंबर वन आई है उसमें अप्रूवल ऑफ Internship ऑर्गेनाइजेशन है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप INTERNSHIP करना चाह रहे हैं उस चीज़ की आपने अप्रूवल लेनी है। उसके रिलेटेड कुछ डिटेल्स होंगी वो हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे डिफरेंट पॉइंट्स और लिखे हुए हैं कि आपने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट करनी है, किस तरह का होना चाहिए, उसके अंदर जो प्रॉपर मेजर जो पॉइंट कंसीडर किया जाता है वो ये है कि उसके अंदर अकाउंट, फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर और अदर डिपार्टमेंट्स अवेलेबल होने चाहिए, लेकिन वो कोई फ्रीलांसर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ना हो, एनजीओज ना हो, free franchises, schools and other organisation like that, इस तरह की चीज़ें ना हो, प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन या कंपनीज वगैरह हों। उसके बाद ये है कि आपने ये वाला जो फॉर्म है इस फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। इस टेबल को फिल करके आपने असाइनमेंट नंबर वन के Solution के अंदर अपलोड करना है, ठीक है। सबसे पहले जो आपके पास चीज़ आ जाती है, जो पहला पॉइंट आपसे पूछा गया है कि आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है, तो इसके आंसर में आपने ये लिखना है कि आप जॉब होल्डर हैं या फुल टाइम स्टूडेंट हैं। तो आपने खुद को फुल टाइम स्टूडेंट शो करना है, ठीक है। ये फुल टाइम स्टूडेंट शो कर दिया। Selected organisation name for internship, for example आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नेम है नेस्ले पाकिस्तान। जो भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन होगी हर एक ने उसके अकॉर्डिंग इसको सिलेक्ट करना है और उसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखनी है। उसके बाद सेक्टर आपका कौन सा आ जाता है, नेस्ले एक फूड कंपनी है तो इसका जो सेक्टर है वो फूड की कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास आ जाता है जी selected organisation has account, human resource, Marketing, HR, sales department, जी बिल्कुल, तो उनके ये वाले सारे डिपार्टमेंट्स अवेलेबल होते हैं। तो आपने उन सारे डिपार्टमेंट्स के नेम कोशिश करनी है कि जो आपकी स्पेशलाइजेशन है ना जिस भी डिग्री में, उसका डिपार्टमेंट यहाँ पे ज़रूर होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आपका अकाउंट्स है तो यहाँ पे अकाउंट होना चाहिए, फाइनेंस हो तो फाइनेंस ज़रूर होना चाहिए, मार्केटिंग है तो मार्केटिंग ज़रूर होना चाहिए, एचआर है तो एचआर ज़रूर होना चाहिए। तो वो वाले डिपार्टमेंट को ज़रूर मेंशन करने, उसके अलावा एक दो और मेंशन कर दें तो वो काफ़ी होता है। उसके बाद आ जाता है जी mention URL, address of the official website of the selected organization and email ID of the organization. तो ये दोनों चीज़ें आपने यहाँ पे मेंशन करनी होती हैं। यूआरएल जो होता है वो आपके पास किसी भी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है उसका यूआरएल मैं आपको इस तरह से सिलेक्ट करके अभी दिखा देता हूँ, नेस्ले पाकिस्तान। तो उसकी जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आएगी, ये वेबसाइट ओपन हो गई है, तो इसका जो यूआरएल है उसको नेस्ले डॉट पी के है, उसको हमने इस तरह से कॉपी करना है और यहाँ पे ला के पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो ये आपके पास नेस्ले पाकिस्तान का यूआरएल है, ठीक है। उसके बाद इनकी ईमेल जो है, ईमेल भी आपकी जो भी कंपनी होती है, हर कंपनी की अपनी एक ईमेल भी होती है, तो आपने जो भी आपकी कंसर्निंग कंपनी होगी आपने उसकी ईमेल भी जो है वो उसके अंदर ऐड करनी है। फॉर एग्जांपल नेस्ले पाकिस्तान की जो ईमेल है आपके पास Nestle info at the rate Nestle Pakistan Nestle dot P K ये है, तो यहाँ पे आपने इसकी ईमेल को भी मेंशन कर देना है, ठीक है। उसके बाद physical address and landline number, physical address और लैंडलाइन नंबर आपने मेंशन करना है। फॉर एग्जांपल इनका जो हेड ऑफिस है, हेड ऑफिस लाहौर में है और इनका जो लैंडलाइन का नंबर है वो zero four two eight seven six seven eight eight nine इस तरह से करके कुछ भी है, तो आपने वो नंबर यहाँ पे मेंशन कर देना है, ठीक है। इस तरह से आपका ये जो है वो फॉर्म फिल होगा कंप्लीट। और फॉर्म फिल करने के बाद ये वाली जो असाइनमेंट, ये जो फाइल होगी, ये आपने असाइनमेंट नंबर वन के सोल्यूशन में अपलोड कर देनी है। उसके बाद अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर INTERNSHIP करने में इशू हो, वो INTERNSHIP ना कर सकते हों, उनको किसी किस्म की प्रॉब्लम हो, तो वो हमारे से पेड सर्विसेज भी ले सकते हैं। उसमें आपको किसी भी जगह पर INTERNSHIP भी नहीं करनी पड़ेगी, INTERNSHIP लेटर भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, INTERNSHIP REPORT राइटिंग का वर्किंग भी, आपकी प्रेजेंटेशन फाइल्स, वाइवा की तैयारी, ईच एंड एवरीथिंग हम करवाएंगे और हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट्स को पासिंग रिजल्ट्स देंगे। यहाँ पे मैं आपको प्रीवियस सेमेस्टर के कुछ रिजल्ट्स दिखा देता हूँ। ये देखें आपके सामने काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के स्क्रीनशॉट्स हैं, इनमें से मैं आपको ओपन करके कुछ स्टूडेंट्स के दिखा देता हूँ। देखें यहाँ पे हमारे पास ये कॉमर्स का स्टूडेंट है, इसका क्लियर है, ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का स्टूडेंट है, फाइनल PROJECT मैनेजमेंट है, ये भी कॉमर्स का है, ये मैनेजमेंट का है। उसके बाद ये एच आर एम है, देखें यहाँ पे उसके आगे पी लिखा हुआ है, तो इसके रिजल्ट्स में ग्रेड्स नहीं आते सबके, तो यहाँ पे सिर्फ पास ही लिखा हुआ आता है, ठीक है। यहाँ पे ये भी प्रीवियस स्टूडेंट का रिजल्ट है, ये वाला भी प्रीवियस स्टूडेंट है, कॉमर्स का है, उसके बाद ये भी कॉमर्स है। इस तरह डिफरेंट डिग्रीज के ये वन बाई वन आपके सामने सारे स्टूडेंट्स के रिजल्ट्स जो हैं वो फॉलो अप होते जा रहे हैं। देखें कमेंट्स में लिखा हुआ है पास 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 पास, तो हर स्टूडेंट के अपने अपने कमेंट्स और टीचर के अकॉर्डिंग सारे उनके कमेंट्स आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह आपको भी रिजल्ट्स में किसी किस्म का कोई भी इशू नहीं होगा। आपने इसके अलावा मज़ीद कोई भी बात डिस्कस करनी हो आप WhatsApp पे हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो आपका किसी भी चीज़ के रिलेटेड कोई भी इशू हो, हम आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you so much for your time. अल्लाह हाफिज़।